Hello and welcome to EveryDayMealsWithShai. आज हम बनाने वाले हैं एक बहुत ही healthy sabzi parwal aloo. ये बहुत ही healthy sabzi है और बहुत आसानी से बनेगी। तो चलिए देखते हैं इसे हम किस तरह से बनाएंगे। यहाँ मैंने पाव किलो parwal लिए हैं और दो आलू लिए हैं और parwal को भी ऐसे लंबे लंबा काट लिया है और आलू को भी सेम ही शेप में काटा है। ये है parwal. तो एक parwal मैंने छोड़ दिया था दिखाने के लिए। इसके ऊपर नीचे से हमें टिप काट लेना है और फिर इसे हम छीलेंगे और इसे फिर काटेंगे। अच्छा, इस parwal में बीज जो है वो थोड़े हार्ड हैं तो मैं इसे निकाल दे रही हूँ। और जो पहले मैंने काटे थे उसमें बीज काफ़ी सॉफ्ट थे तो वो रहने दिए थे, वो भी बहुत अच्छा टेस्ट देते हैं। तो ये जो हार्ड बीज है ये मैं निकाले दे रही हूँ। आपको अगर से रखना है तो आप रख भी सकते हैं। बहुत अच्छा ये टेस्ट देते हैं, एक कुरकुरा सा मुंह में आता है खाने में तो वो अच्छा लगता है। और इसे भी हमने साफ़ कर लिया है। तो चलें अब इसे पकाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने तेल ले लिया है और तेल में एक मीडियम साइज़ की प्याज काट के डाली है और थोड़े से कड़ी पत्ते डाले हैं, एक चमचा ज़ीरा भी डाल दिया है। जब प्याज गोल्डन हो जाएगी तो हम इसमें parwal और parwal और आलू जो काट के हमने रखा था वो डाल देंगे और साथ ही हम डाल देंगे नमक। तो नमक मैंने आधा चमचा डाला है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मसालों में बस तीन ही मसाले जाएंगे। तो एक चमचा लाल मिर्च पाउडर लिए, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, आधा चमचा हल्दी है और एक चमचा धनिया पाउडर है। और इसे बहुत अच्छे से हमें मिक्स करना है। ये जब बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो हम इसमें दही डालेंगे। तो दो टेबलस्पून मैंने दही के इसमें डाले हैं और दोबारा हम इसे खूब अच्छे से मिक्स करेंगे। हमने इसमें पानी नहीं डाला है। जो भी पानी इसमें है, जो आ, दिख रहा है और जो और होगा वो वेजिटेबल्स का ही होगा, सब्जियों का होगा और दही का होगा। तो बस दही डालने के बाद हमें इसे खूब अच्छे से मिक्स करना है। चूल्हे की फ्लेम को स्लो करना है, उसे ढक देना है और ढक्कन पे हम पानी डालेंगे ताकि इसकी स्टीम से हमारी जो सब्ज़ी है वो बने और जलेगी भी नहीं। जब पानी ऊपर का सूख जाएगा तो हम ढक्कन हटा के देखेंगे तो हमारी सब्ज़ी जो है वो बहुत अच्छे से गल भी गई है। और इसमें देखिए कितना शुरुआ है, जबकि हमने पानी इसमें नहीं डाला था। ये बहुत ही healthy है, इसका शुरुआ भी बहुत healthy है। अगर से आपको सूखी सूखी चाहिए है तो आप चूल्हे की फ्लेम को फास्ट कीजिए, फुल कीजिए और इसे भूनिए। और अगर से आपको ऐसे ही थोड़ी शुरुए वाली चाहिए है तो यूं ही बस सर्व कीजिए। उम्मीद है आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो EveryDayMealsWithShai को subscribe कीजिए, रेसिपीज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। Thanks for watching.